जब से अफगानिस्तान में तालिवान रूल आया है तब से तालिवानियों ने पाकिस्तान के नाक में दम करके रखा है पाकिस्तान की हालात कुछ यू हो गई है ना ही वह चैन से सांस ले सकता है और ना ही वह मर सकता है अगले कुछ दिनों तक आप तालिवान के ऐसे कई कारणामे सुनेंगे जो पाकिस्तान को चैन से जीने नहीं देंगे तालिवान अब तक पाकिस्तान को हत्यारों से मार रहा था लेकिन अब तालिवान ने पाकिस्तान को सरेयाम बेज़ज़त करके भी मारना शुरू कर दिया है तालिवान ने अचानक पाकिस्तान के लिए कुछ ऐसा कहा है जिसे सुनकर आज भारत के साथ पूरी दुनिया हसेगी सब्दों के हमले हत्यारों से ज़्यादा खदरनाक होते हैं और लंबे समय तक दर्द देते हैं अब तालिवान ने पूरे पाकिस्तान को सब्द से चलनी कर दिया है आपको बताने की हाल ही में तालिवान की कमांडर ने पाकिस्तान की कंगाली पर जम कर मजाक उड़ाया था तालिवानी कमांडर ने पाकिस्तानी सीमा के पास कहा था कि अगर पाकिस्तान की सरकार खुद को बेज भी देगी तो भी हम उसे नहीं खरी देंगे वैसे भी पाकिस्तान का कर्ज कौन चुकाएगा आपको यह जानकारी जरूर बिली होगी कि हाल ही में पाकिस्तान ने कहा था कि वो TTP को खत्म करने के लिए अफगानिस्तान पर हमला करेगा क्योंकि अफगानिस्तान की तालिवान सरकार TTP को संड़क्षन दे रही है पाकिस्तान ने एक तरह से बौकलाहट में अफगानिस्तान पर सर्जिकल स्ट्राइक की धमगी दी थी अब इसी के जवाब में तालिवान ने भी पाकिस्तान के साथ साइकलोजिकल वारफेर सुरूप कर दिया है तालिवान के एक मिंबर ने पाकिस्तान को 1971 के युद्ध की याद दिलाई जिसमें पाकिस्तानी सेना को भारत के आगे सरेंडर करना पड़ा था 16 दिसंबर 1971 को इंडियन आर्मी के सामने पाकिस्तान के 93 सैनिकों ने घुटने टेक दिये थे अब तालिवान ने इसी युद्ध की वो मसूर तस्वीर सेयर की है जिसमें पाकिस्तानी सैना के अधिकारी भारत के आगे आत्म समर्पड के डोक्यूमेंट पर साइन करते नजर आ रहे हैं फोटो सेयर करते हुए तालिवान के एक सदस्ते ने लिखा है कि पाकिस्तान के इंटिरियर मिनिस्टर हम पर सैन्य हमले की बात बिल्कुल भी न सोचें नहीं तो भारत के साथ सैन्य समझोते जैसी सर्मनाक इस्तिती दुबारा पैदा हो जाएगी आपको बताने कि तालिवान की तरफ से इस तरह के बयान ना सिर्फ पाकिस्तानी सरकार और सैना को दर्दे दे रही है बलकि पाकिस्तान की आम जंता को भी खून के आसुर उला रही है पाकिस्तान की जनता ये समझ नहीं पा रहे है कि इसलामिक देश होने के बाबजूद अफगानिस्तान पाकिस्तान की जमकर पिटाई क्यू कर रहा है तो दोस्तों आप सभी का इस वारे में क्या सोचना हैं आप हमें नीचे कमेंट में पिन करके जरूर बताना और वीडियो अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक और सेर करना थैंक्स वर वोचिंग